हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पे। आज हम Science के सीरीज को कंटिन्यू आगे बढ़ाते हुए Physics के एक नए चैप्टर गति को डील करेंगे, साथ ही इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस को देखेंगे। और ये टॉपिक आपके NTPC, railway, other exam, Pcs के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस बार-बार इस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसलिए आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा देखें तथा इससे जुड़े हुए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को तथा इससे जुड़े हुए न्यूमेरिकल को अवश्य डील करें। चलिए शुरुआत करते हैं। गति कहते किसको है, इसके प्रकार क्या है, उनको समझते हैं। गति, यदि किसी वस्तु की स्थिति अन्य वस्तु की अपेक्षा साथ-साथ बदलती है तो उस वस्तु को गति में कहा जाता है। ये रहा सिंपल सा एक परिभाषा कि गति आखिर कहते किसको है। जब कोई वस्तु किसी अन्य वस्तु की अपेक्षा अपनी स्थिति में बार-बार परिवर्तन लाता है, अर्थात समझिए यहाँ से यहाँ गई, यहाँ से यहाँ गई, तो वो क्या होगी, गति में होगी। गति के कुल कितने प्रकार हैं, तो गति के चार प्रकार हैं। इनके नाम क्या-क्या है वो देखिए। पहला का नाम है रेखीय गति, दूसरा वृत्तीय गति, तीसरा दोलन गति और चौथा आवर्त गति। आपने कहा था कि इसको इंग्लिश में लिख दे, तो मैंने इस बार इंग्लिश में भी लिखा है, linear motion, circular motion, oscillatory motion तथा पीरियोडिक मोशन। रेखीय गति नाम से ही स्पष्ट है, जब कोई वस्तु सरल रेखा या वक्र रेखा पर गमन करती है तो उसे रेखीय गति कहते हैं। उदाहरण के रूप में आप सड़क पर चलती हुई किसी गाड़ी को देख सकते हैं, नाव पे चलता हुआ व्यक्ति को देख सकते हैं, बंदूक से निकली हुई गोली को देख सकते हैं। अब आम जिंदगी में जितने भी सड़क पर चलती हुई गाड़ियां हैं वो सभी रेखीय गति के उदाहरण के रूप में हैं। चलिए अगले की तरफ बढ़ते हैं। वृत्तीय गति कहते किसको है? जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गमन करे, अर्थात किसी सर्कुलर पाथ पर मूव करे तो उसे वृत्तीय गति कहते हैं। उदाहरण के तौर पे आप किसी धागे में पत्थर को बांध के घुमाते हैं तो वो वृत्तीय गति का उदाहरण है। अन्य उदाहरण के रूप में सूर्य के चारों ओर ग्रहों का घूमना अथवा पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा का घूमना, ये सब वृत्तीय गति के उदाहरण के रूप में देखा जा सकता है। दोलन गति अर्थात ऑसिलेटरी मोशन, जब वस्तु एक निश्चित बिंदु के आगे पीछे दोलन करे। आप ऐसे उदाहरण के रूप में देख सकते हैं कि जब एक झूले पे कोई व्यक्ति बैठता है तो वो आगे और पीछे मूव करता है, अर्थात किसी निश्चित बिंदु के आसपास दोलन करे तो वो क्या कहलाएगा, दोलन गति के कहे जाएंगे। इसके उदाहरण के रूप में झूले की गति, पेंडुलम की गति को देखा जा सकता है। चौथा, आवर्त गति। आवर्त गति यानी पीरियोडिक मोशन। पीरियोडिक मोशन दोलन गति से मिलती जुलती है। जबकि कोई वस्तु अपनी गति को समय के साथ निश्चित अंतराल पर दोहराती है तो उसे आवर्त गति कहते हैं। आम जिंदगी में हम इसे कहाँ देख सकते हैं, तो जब सिलाई मशीन की जो सुई होती है वो अपने निश्चित बिंदु से ऊपर तथा नीचे बार-बार करती है, जो कि इसके उदाहरण के रूप में बिल्कुल सटीक है। सिलाई मशीन की सुई की गति को आवर्त गति के रूप में देखा जा सकता है। चलिए इस आगे बढ़ते हैं।
दूरी तथा विस्थापन। दूरी किसे कहा जाता है तथा विस्थापन किसे कहा जाता है, इसकी परिभाषा को से क्वेश्चंस कम आते हैं, लेकिन इन दोनों में अंतर से क्वेश्चन अच्छे खासे पूछे जाते हैं। तो उसको मैंने लिखा है कि दूरी में केवल परिमाण होता है, अर्थात सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, जबकि विस्थापन में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। चलिए इसको समझते हैं कि यदि मैं पाँच किलोमीटर लिखूं तो ये दर्शाता है कि ये सिर्फ दूरी है। यदि मैं कहूं कि पाँच किलोमीटर पूरब दिशा, तो ये आपको कहलाएगा विस्थापन। अर्थात जिसमें सिर्फ मान दिया हो, सिर्फ डायरेक्शन नहीं दिया हो, वो दूरी हो गई, और जिसमें डायरेक्शन के साथ मान दिया हो तो वो आपका विस्थापन हुआ। चलिए पिक्चर से समझते हैं। ए बिंदु तथा बी बिंदु, दोनों बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी हमारी विस्थापन हुई, तथा ए और बी बिंदु के बीच अगर किसी रास्ते से जाएँ घूमते हुए तो वो क्या हुई, टोटल दूरी। लेकिन अगर उसे शॉर्टकट यानी मिनिमम डिस्टेंस, वो क्या कहलाएगा, विस्थापन। आगे चलते हैं कि सदिश राशि और अदिश राशियाँ क्या है। अदिश राशि की परिभाषा को देखिए। जिस राशि को पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है उसे अदिश राशि कहते हैं। थोड़ी देर पहले हमने देखा कि जिसमें सिर्फ परिमाण हो वो अदिश राशि कहलाएगी, और जिसमें दिशा और परिमाण दोनों हो वो सदिश राशि कहलाएगी। अगर मैं कहूँ 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कोई गाड़ी जा रही है तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा चाल है, मैंने गाड़ी की दिशा नहीं बताई, तो यानी चाल हमारा क्या हुआ, अदिश राशि। लेकिन मैं कहूँ कि 10 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कोई रेलगाड़ी पूरब दिशा में जा रही है तो ये 10 किलोमीटर प्रति घंटा हमारा वेग कहलाएगा। इसके उदाहरण के तौर पे आप देखिए, द्रव्यमान, समय, आयतन, घनत्व, ऊर्जा, कार्य, दूरी, चाल, क्षेत्रफल एवं दाब, इन सबको आप नोट डाउन करेंगे तथा इन्हें याद रखेंगे। क्यों? क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सदिश राशि है अर्थात वेक्टर क्वांटिटी है, और निम्नलिखित में से कौन सा अदिश राशि है अर्थात स्केलर क्वांटिटी है। तो इनके उदाहरण को आप पेन डाउन करेंगे और याद रखेंगे। सदिश राशि के उदाहरण हैं विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग एवं भार। आगे बढ़ते हैं कि वेग और चाल में क्या अंतर है। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि वेग एक scalar quantity, sorry vector quantity है और चाल जो है एक स्केलर क्वांटिटी है। चाल वेग का सिर्फ परिमाण होता है अर्थात केवल मैग्नीट्यूड होता है। चाल का फॉर्मूला क्या है और वेग का फॉर्मूला क्या है, दोनों में थोड़ा सा अंतर ये हो जाता है कि चाल में दूरी बटा समय होता है और वहीं वेग में विस्थापन बटा समय होता है। विस्थापन दूरी के बराबर हो सकता है जब दो वस्तु के बीच अगर मैं सीधी लाइन लूँ तो वो दूरी भी है और विस्थापन भी। चाल तथा वेग का एसआई मात्रक दोनों में बराबर होंगे। मैंने मात्रक की सीरीज में आपको बताया है कि दूरी का मात्रक मीटर होता है और समय का मात्रक सेकेंड होता है, अर्थात चाल और वेग दोनों में दूरी और समय लगे हुए हैं, तो इसका मात्रक होगा मीटर बटा सेकेंड, अर्थात मीटर पर सेकेंड। अब आगे चलते हैं त्वरण। त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन, वेग में परिवर्तन हो, आखिर त्वरण कहेंगे किसको? जब यह स्पीड 10 किलोमीटर प्रति घंटे से 15 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाए समय के साथ, तो हम वस्तु को कहेंगे कि वस्तु त्वरण में है। अगर इसकी परिभाषा को देखें तो समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। त्वरण धनात्मक भी हो सकता है, त्वरण ऋणात्मक ही हो सकता है। उदाहरण के तौर पे यदि कोई गाड़ी 10 किलोमीटर से 15 किलोमीटर की स्पीड पे पहुंच जाती है तो वो त्वरण हमारा धनात्मक हुआ, लेकिन उसकी स्पीड 10 से घटते हुए 5 पे आ जाती है तो वो त्वरण ऋणात्मक हुआ। खुद ही समझिए कि यदि हम बढ़ रहे हैं तो पॉजिटिव सिंबल के साथ बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं तो निगेटिव सिंबल के साथ घट रहे हैं, अर्थात त्वरण पॉजिटिव तथा निगेटिव दोनों प्रकार के हो सकते हैं। ऋणात्मक त्वरण का एक नाम दिया गया है जो कि नीचे दिया हुआ है। ऋणात्मक त्वरण को रिटार्डेशन अर्थात मंदन कहा जाता है। वेग में परिवर्तन नहीं हो तो त्वरण शून्य होगा। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि वेग में परिवर्तन हो तभी त्वरण कहेंगे। अगर परिवर्तन न हो, अर्थात गाड़ी की स्पीड 10 से चल रही है, वो अभी भी 10 बनी हुई है, तो त्वरण नहीं होगा। इसको कहेंगे एक समान वेग से गाड़ी का चलना। त्वरण का सिंबल क्या है तथा इसकी, इसका फॉर्मूला क्या है वो देखिए। त्वरण होता है वेग बटा समय। थोड़ी देर पहले ही हमने देखा कि वेग होता है दूरी बटे समय, और यहाँ पे है त्वरण बराबर वेग बटे समय। तो त्वरण का ऐसा ही मात्रक क्या बनेगा, वेग मीटर प्रति सेकेंड हो गया वेग का, और उसमें भी प्रति सेकेंड लग गया तो हो गया त्वरण का, अर्थात मीटर प्रति सेकेंड और फिर सेकेंड, अर्थात मीटर प्रति सेकेंड।
आगे बढ़ते हैं। गति के सूत्र। गति के तीन सूत्र होते हैं, जिनमें पहला है v बराबर u plus A T, दूसरा है s बराबर U T plus half A T square, तीसरा v square बराबर U square plus two A S. इसमें v अंतिम वेग को डिनोट करता है, u प्रारंभिक वेग को डिनोट करता है, a त्वरण को तथा t समय को डिनोट करता है।
और इसमें जो एस है वो विस्थापन को डिनोट करता है। जब भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो उसके सिंबल्स को समझने के बाद ही आप पता कर सकते हैं कि उसमें गिवन क्या है। अगर सिर्फ मीटर में है या किलोमीटर में है तो विस्थापन है, मीटर प्रति सेकेंड में है तो वेग है, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है तो वो त्वरण है, और सिर्फ सेकेंड में है तो वो समय है। उसके यूनिट को देखते हुए ही आप इस फॉर्मूला में उसको पुट करेंगे और बनाने का प्रयास करेंगे। इससे जुड़े हुए क्वेश्चंस को मैंने आगे दिया है, तो उस समय इसको डील करेंगे अच्छे से। चलिए वृत्तीय गति, थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको वृत्तीय गति के बारे में बताया था कि जब कोई वस्तु वृत्ताकार पथ पर गमन करती है तो वो वृत्तीय गति के रूप में जाना जाता है। वृत्तीय गति से जुड़े हुए कुछ पॉइंट हैं जो मैंने दिया है, जो कि बार-बार अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। देखिए वृत्तीय गति, वृत्तीय पथ पर गतिशील कोई कण अपनी दिशा लगातार बदलता है, अर्थात वेग लगातार बदलता रहता है, भले ही उसका चाल समान हो। एक वृत्ताकार पथ पर कोई वस्तु अपनी दिशा को हर बिंदु पर बदलता है। इस समय वो इस डायरेक्शन में जा रहा होता है तो इस समय वो इस डायरेक्शन में जा रहा होता है, इस बिंदु पर वो इस डायरेक्शन में जा रहा होता है। तो वेग में सीधा सीधा परिभाषा ये कहता है कि वेग में दिशा और परिमाण दोनों निश्चित होने चाहिए। तो यहाँ पर हर बिंदु पर दिशा बदल रही है, जिसके कारण उसके वेग में परिवर्तन आ रहा है। भले ही इसकी चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा रही हो, लेकिन हर बिंदु पर दिशा के बदलने से इसके वेग में परिवर्तन आ रहा है। अगले पॉइंट की तरफ देखते हैं। जब वस्तु एक वृत्ताकार पथ पर एक समान चाल से चलता है तो उसकी गति को एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। थोड़ी देर पहले मैंने बताया, बताया कि अगर कोई वस्तु एक वृत्ताकार पथ पर चल रही है, उसकी चाल फिक्स है, तो उसे कहते हैं वृत्ताकार के लिए एक समान वृत्तीय गति। एक समान वृत्तीय गति भी त्वरण का ही उदाहरण है। त्वरण में आपको बताया मैंने कि अगर वेग में परिवर्तन हो, इस बिंदु पर अलग वेग है, इस बिंदु पर अलग वेग है। क्यों? क्योंकि इस वेग में डायरेक्शन ये रहा और इस वेग में डायरेक्शन ये रहा। और डायरेक्शन हमेशा याद रखिएगा, डायरेक्शन हमेशा टेंजेंट के डायरेक्शन में होगा। टेंजेंट यानी कि स्पर्श रेखा के डायरेक्शन में होगा। इस बिंदु पर वेग अलग अलग होने के कारण वेग अलग है तो अर्थात त्वरण भी अलग है। क्यों? क्योंकि त्वरण के उद-, त्वरण की परिभाषा में भी लिखा गया था कि वेग में परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। आगे चलते हैं, दोलन गति। इसको इंपॉर्टेंट रखिएगा, क्यों? क्योंकि आने वाले एग्जाम्स में इससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं।
चलिए देखते हैं दोलन गति। दोलन गति आवर्तकाल द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, अर्थात उससे प्रभावित नहीं होता है। अगर कोई झूला है उस पर पाँच के जी का आदमी बैठा हो या पचास के जी का आदमी बैठा हो, उससे झूले के आवर्तकाल को कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। आवर्तकाल कहते किसको है उसको समझिए। जब एक झूला अपने टॉप पे पहुंचता है तथा दूसरी तरफ अपने टॉप पे पहुंचता है तो इस टॉप से उस टॉप पर जाने तथा वापस आने में जो कुल समय लगता है तो उसे आवर्तकाल कहते हैं। समझ लीजिए फिर से, जाने में लगा समय तथा आने में लगा समय, दोनों समय के जोड़ को आवर्तकाल कहा जाता है। दोलन गति का आवर्तकाल उसके लंबाई को लंबाई के समानुपाती होता है। उसको नीचे देख लीजिए क्वेश्चन में कि आवर्तकाल यानी T two pi root under L by G. यहाँ पे एल क्या है? पेंडुलम की लंबाई अर्थात झूले की रस्सी की लंबाई। जी क्या है? गुरुत्वीय त्वरण, जिसका मान लगभग 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर होता है। आप इधर देखिए क्वेश्चन में दिया हुआ है टी बराबर two pi root under L by G. इसमें परिवर्तित होने वाली जो मात्रा है वो एल है, जी है और टी है। पाई का वैल्यू बदल नहीं सकता, अर्थात इधर जो टाइम पीरियड है अर्थात आवर्तकाल है वो लेंथ के समानुपाती है। सीधा सीधा ऊपर ऊपर रिलेशन बना हुआ है, अर्थात वो उसके समानुपाती है। और कहा जाएगा कि टाइम गुरुत्वाकर्षण के क्या है, तो नीचे में गुरुत्वाकर्षण है, ऊपर में टाइम है, अर्थात ये दोनों एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती है। लेंथ को बढ़ाएंगे तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, लेंथ को घटाएंगे तो टाइम पीरियड घटेगा। लेकिन किस अनुपात में घटेगा? अगर देखिए लेंथ को मैं चार गुना करता हूँ तो टाइम पीरियड सिर्फ दो गुना बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि लेंथ पे लगा हुआ है रूट, रूट से जितना गुना बाहर आएगा वही उसका गुणज कहलाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है प्रश्न नंबर एक की तरफ बढ़ते हैं। यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी समय के अनु अनुक्रमानुपाती होती है तो हम कह सकते हैं वस्तु का वेग शून्य है, वस्तु का एक समान चाल से चल रहा है, वस्तु का त्वरण अचर है, वस्तु का वेग एक समान है। अब देखिए तय की गई दूरी, दूरी की चर्चा हो गई और समय के अनुक्रमानुपाती अर्थात समय बदलने के साथ साथ तय की गई दूरी भी बदल रही है। तो दूरी बदल रही है तो वस्तु हमेशा एक समान चाल से चलती हुई कहेंगे। हम एक समान वेग क्यों नहीं कह सकते हैं? क्योंकि इसमें डायरेक्शन नहीं है। आपको ये नहीं कहा गया है कि जो समय के साथ जो चल रहा है वो पूरब चल रहा है कि पश्चिम चल रहा है, निश्चित दिशा नहीं दिया हुआ है, यानी यह एक समान चाल से चल रहा है।
एक समान वृत्तीय गति में होता है। आपको मैंने बताया कि एक समान वृत्तीय गति में हर बिंदु पर वेग बदलता है लेकिन चाल स्थिर रहती है, यानी कि चाल अचर है और वेग चर है। तो आप देखिए इसका चौथा ऑप्शन यही कह रहा है कि चाल अचर है और वेग चर है। बाकी ऑप्शन को देख लीजिए, कोई भी सही नहीं है। दोनों अचर बिल्कुल गलत, दोनों चर बिल्कुल गलत, चाल चर नहीं, चाल अचर और वेग चर है। अगले क्वेश्चन में देखते हैं। अब आते हैं न्यूमेरिकल पार्ट की तरफ। यदि एक सरल रेखा में 60 मीटर प्रति सेकंड चाल से गतिशील किसी वस्तु का त्वरण 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो तो 4 सेकंड में उसकी चाल क्या होगी। चलिए अब पूछा गया है कि चाल 4 सेकंड के बाद उसकी गति बताइए, अर्थात अंतिम वेग पूछा गया है, प्रारंभिक वेग दिया हुआ है और ए भी गिवन है, टी भी गिवन है। तो इस फॉर्मूला का यूज कीजिए, v बराबर u plus A T. प्रारंभिक वेग यानी वर्तमान वेग की बात की गई है। वर्तमान वेग 60 है और वो चल रहा है 10 के त्वरण से, समय आपके पास 4 सेकेंड है, तो खुद ही कैलकुलेट कीजिए 60 प्लस 40 अर्थात 100 मीटर प्रति सेकेंड। आपका उत्तर होता है सी। पृथ्वी का पलायन वेग है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड, 2.4 किलोमीटर प्रति सेकेंड, 11.2 मीटर प्रति सेकेंड, 11.2 किलोमीटर प्रति आवर। मेरे ख्याल से आपने इसका जवाब ढूंढ लिया होगा। इसका आंसर होता है 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड, यानी ऑप्शन नंबर 1। वैसे स्टैंडर्ड यूनिट कहता है कि मीटर प्रति सेकेंड नहीं तो किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन जो हमारा पलायन वेग है पृथ्वी का उसे किलोमीटर प्रति सेकेंड में ही डिनोट किया गया है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? कार्य, ऊर्जा, संवेग तथा दाब। अगर इनको ध्यान से देखें तो आपको पता चल जाएगा कि संवेग एक सदिश राशि है और बाकी सब अदिश राशि है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब एक वस्तु को किसी ऊंचाई से छोड़ा जाता है तो उसकी गति सर्वाधिक होती है। एक सरल रेखीय गति की तरह समझिए, ऊपर से किसी वस्तु को हमने छोड़ा तो उसका गति मैक्सिमम कहाँ होगा? ऊपर से छोड़ रहे हैं यानी you zero है और भी मैक्सिमम आना है, तो वो कब मैक्सिमम होगा? जब वो ज़्यादा से ज़्यादा दूरी तय कर ले, और ज़्यादा से ज़्यादा दूरी तब कैद करेगा जब वो जस्ट नीचे पहुंचने की स्थिति में होगा तब, यानी भी मैक्सिमम तब होगा जब वो ज़मीन से टकराने से जस्ट पूर्व। तो यहाँ आइए, ऑप्शन नंबर बी में वही कहा गया है कि ज़मीन पर टकराने से तुरंत पहले उसका स्पीड बहुत अधिक होगा, जैसे ही ज़मीन से टकराएगी उसका चाल धीमा हो जाएगा।
प्रश्न नंबर सात, पंद्रह के जी तथा बीस के जी की दो वस्तु को बीस मीटर की ऊंचाई के एक साथ गिराया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है? जब नीचे कोई वस्तु पहुंचती है तो उसका भी होता है root under two G H. जब कोई वस्तु ऊपर ऊंचाई से स्थिर अवस्था से छोड़ा जाता है तो नीचे पहुंचने के बाद उसका जो चाल होता है वो भी बराबर होता है root under two G H. इसमें मास का कहीं जिक्र नहीं है, अर्थात द्रव्यमान का कोई जिक्र नहीं है, तो ये मास से इंडिपेंडेंट है, यानी दोनों को मास से कोई लेना देना नहीं है, यानी दोनों एक साथ गिरेगी। पंद्रह के जी की वस्तु हो, बीस के जी की वस्तु हो, दोनों ज़मीन पर ऊंचाई से एक साथ गिरा जाता है तो दोनों एक साथ गिरेगी। आगे चलते हैं। झूला झूलते समय एक व्यक्ति को एक स्थान से एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति आ जाएं तो आवर्तकाल को क्या प्रभाव पड़ेगा? आप ही समझिए कि मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि पाँच के जी की वस्तु हो या पचास के जी की वस्तु हो, उससे आवर्तकाल पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यानी कि वो अपरिवर्तित रहेगा। प्रश्न नंबर नौ, झूला झूलते समय एक व्यक्ति झूले पर खड़ा हो जाए तो आवर्तकाल क्या होगा? बढ़ जाएगा, घट जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा, इनमें से कोई नहीं। आप सोच रहे होंगे कि इसका आंसर अपरिवर्तित रहना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। जब कोई वस्तु झूला पर नीचे बैठा हुआ है तो इस रस्सी में स्ट्रेच है, यानी रस्सी में खिंचाव है, जिसके कारण रस्सी की लंबाई थोड़ी बढ़ जाती है। जैसे ही वो खड़ा हो जाता है उस व्यक्ति का भार ऊपर की तरफ खिसक जाता है, जिसके कारण रस्सी की लंबाई थोड़ी सी घट जाती है। अब लंबाई घटी तो आपको मैंने बताया था कि लंबाई आवर्तकाल के समानुपाती है, अर्थात लंबाई बढ़ेगी तो आवर्तकाल भी बढ़ेगा, लंबाई घटेगी तो आवर्तकाल भी घटेगा। तो यहाँ लंबाई घट रही है, अर्थात आवर्तकाल भी घट जाएगा। प्रश्न नंबर दस, एक पेंडुलम की लंबाई को नौ गुना करने पर आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैंने आपको बताया कि आवर्तकाल जो होता है वो रूट अंडर लेंथ के समानुपाती होता है। लंबाई जितना हो उसका रूट लेना है, तो लंबाई को नौ गुना किया गया है तो नौ जब बाहर आएगा रूट से तो तीन हो जाएगा, तो अर्थात पेंडुलम की लंबाई तीन गुण सॉरी पेंडुलम का आवर्तकाल तीन गुना हो जाए। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को ऊपर की ओर 20 मीटर प्रति सेकंड से वेग से फेंका जाता है, यदि उसके पूरे गति के दौरान त्वरण 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो तो पत्थर कितने समय पश्चात पुनः जमीन पर पहुंचेगा, यानी कि पत्थर के फेंकने तथा वापस आने में कितना समय लगेगा।
तो आपको मैं बता दूं कि किसी वस्तु को नीचे से ऊपर फेंका जाता है तो ऊपर जाने में लगा समय, उसी वस्तु को नीचे में आने में लगा समय, दोनों ही स्थिति में समय क्या होंगे, बराबर होंगे। यदि सिर्फ जाने की जाने का समय निकाल लिया जाए और उसको डबल कर दिया जाए, दुगना कर दिया जाए, तो कुल आने और जाने का समय निकाला जा सकता है। तो इसमें गिवन क्या है, प्रारंभिक वेग किस स्पीड से हम फेंक रहे हैं, 20 की स्पीड से। अंतिम वेग यानी जब वो वस्तु अपने टॉप पर होगी, सबसे ऊंचाई पर होगी, तो वहाँ उस आगे जाने की स्थिति में नहीं है, अर्थात वहाँ पे उसका वेग क्या है, जीरो। ए गिवन है, ए क्या है, 10 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। वस्तु हम फेंक रहे हैं ऊपर और जो गुरुत्वीय त्वरण है वो नीचे की तरफ काम कर रहा है, यानी निगेटिव है। जब वस्तु को ऊपर या नीचे फेंका जाता है तो वहाँ पर एक्सेलरेशन जी के बराबर हो जाता है। तो इस फॉर्मूला का यूज करेंगे जिसमें कि v हो, u हो और a हो। तो वो फॉर्मूला है हमारा v बराबर u plus A T. तो v अंतिम वेग जीरो, प्रारंभिक वेग 20 और त्वरण क्या है माइनस दस और t मुझे नहीं पता। इसको सॉल्व करेंगे, 20 इस साइड आएगा माइनस ट्वेंटी, दस से हम 20 को क्रॉस करेंगे यानी t मेरा होगा दो सेकेंड। तो ये सिर्फ मुझे जाने का पता चला कि नीचे से टॉप तक जाने में वस्तु को कितना समय लगेगा, दो सेकेंड। थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि जाने में समय और आने में समय दोनों बराबर होते हैं, अर्थात वस्तु को पुनः ज़मीन में आने पर आने में उसे चार सेकेंड का समय लगेगा। अब अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है, एक ट्रेन 108 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रह, लग, चल रही है, उसमें ब्रेक लगाया जाता है, एक मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर से मंदन उत्पन्न होता है, तो ट्रेन रुकने से पहले ट्रेन कितनी दूरी तय करेगी। आपको कौन सा फॉर्मूला यूज करना है वो मैं बता देता हूँ। इसमें चाल दिया हुआ है, चाल जो है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, दस सॉरी दस किलोमीटर एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटा है। 108 किलोमीटर को मीटर प्रति सेकेंड में बदलेंगे, कैसे बदलेंगे, 108 गुने पाँच बटे अठारह। ये पाँच और अठारह कहाँ से आए उसको समझिए। ऊपर में किलोमीटर है तो किलोमीटर बदलना है तो 108 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थाउजेंड से, तो 108 इंटू थाउजेंड। फिर नीचे में घंटा है उसको करेंगे सेकेंड में, क्यों? क्योंकि हमारा स्टैंडर्ड जो एसआई यूनिट है वो मीटर प्रति सेकेंड में है और जो ऑप्शंस हैं वो भी मीटर में ही है, तो मुझे किलोमीटर प्रति घंटा नहीं बल्कि मीटर प्रति सेकेंड चाहिए। तो नीचे सेकेंड होना चाहिए, तो एक घंटे में कुल 3600 सेकेंड होते हैं। इन दोनों को कैंसिल आउट करने पर ही पाँच और अठारह प्राप्त होते हैं। इसीलिए मैंने डायरेक्टली बताया कि 108 को पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे। 18 से क्रॉस, क्रॉस आउट कीजिएगा तो आपको जो U मिलेगा वो है 30 मीटर प्रति सेकेंड। ए दिया हुआ है त्वरण जो कि निगेटिव है माइनस वन। आपसे पूछा जा रहा है कि एस ज्ञात करें यदि v बराबर हो जीरो। क्यों? क्योंकि ट्रेन को अंत, अंत में रुक जानी है, तो यानी v क्या होगी? जीरो। आप इस फॉर्मूला का यूज करेंगे, v square बराबर u square plus two A S. याद रखें ए यहाँ पे माइनस वन लगाइएगा, v दिया हुआ है, u दिया हुआ है, सॉल्व करके s निकालना है। इसके उत्तर का मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा। आप इसको सॉल्व करेंगे और उत्तर कमेंट बॉक्स में डाल डालेंगे। EduTERIA चैनल के इस वीडियो को देखने के लिए, इतना सारा प्यार दे, देने के लिए आपका धन्यवाद।